Hello everyone, very good morning to all of you. तो जैसा कि आप सभी को पता ही है कि हम transition elements की जो जनरल प्रॉपर्टीज़ हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं। तो अभी तक हमने जैसे कुछ एक प्रॉपर्टीज़ की है जिसके अंदर आपने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन सीखी है कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है वो किस तरह से लिखते हैं हम transition elements के केस में। आफ्टर that आप लोगों ने इनकी जो कुछ और properties like oxidationstates, tendency to form complexes, then variable valency, ये कुछ एक आपने प्रॉपर्टीज़ जो है वो अभी तक स्टडी की है अलॉन्ग विद कैटालिटिक प्रॉपर्टी। अब जो आज हम करने जाएंगे that will be another very important and very interesting property, that is colour. ठीक है, आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा this will be colour. ठीक है, कलर क्यों आता है और अलॉन्ग विद कलर हम जो नेक्स्ट थिंग करेंगे आज that will be the magnetic properties of the transition metals. और ये दोनों प्रॉपर्टीज़ जो है बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती हैं। ठीक है, कलर और magnetic properties जो है it plays a very important role in the field of coordinationchemistry. तो आप सभी को इन्हीं इनके बारे में तो पता ही होना चाहिए। और जैसा कि आप सभी ने लैब्स में देखा भी ही होगा, बहुत सारे आपने केमिकल कंपाउंड्स जो है वो यूज़ किए हुए हैं। तो अगर आपने कभी सोचा हो कि वो कंपाउंड जो है वो कलर्ड क्यों है, हम क्यों उनका कलर देख पा रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं एग्जांपल के साथ चलता हूँ तो you know that आपने अभी तक जो लैब में यूज़ किए हुए हैं दैट उनमें सबसे पहला तो आपका जो कॉमन है, ठीक है, कॉपर टू, ये तो आप सभी ने यूज़ ही किया हुआ है। ठीक है, कॉपर के जो सॉल्यूशंस होते हैं this is blue in colour, ये तो आप सभी को पता ही है इसके बारे में। बिसाइड that आपने आयरन सल्फेट वगैरह यूज़ किए होंगे तो उनका जो एक्वा सॉल्यूशन होता है, ठीक है, इनके जो एक्वा सॉल्यूशन होते हैं आयरन आयरन के, this is green in colour, this is green in colour. और आयरन थ्री जो होता है ये भी आपने क्वालिटेटिव एनालिसिस में यूज़ किया हुआ है एंड इसका जो कलर होता है आपके पास रस्टी जैसा रेड कलर का। Then beside that आपने निकल का कंपाउंड भी यूज़ किया हुआ है। ठीक है, निकल टू, मैं ये एक्वा सॉल्यूशन में लिख रहा हूँ इनके कलर्स। ठीक है, these are colours in the aqua solution. Nickel two जो होता है आपका, this is nickel two is green in colour, sorry this is green in colour. और जो कोबाल्ट टू होता है आपका, this is pink in colour. तो ये चीज़ें आपने जो कॉमन ऑब्जर्वेशन है आपने देखा ही होगा लैब्स में कि हम कंपाउंड्स लेते हैं कॉपर, निकल, आयरन के और they are found to be coloured. तो you might be wondered कि ये कंपाउंड जो हैं वो कलर्ड क्यों होते हैं। तो अगर आपने कभी सोचा हो कि हमारी जो ह्यूमन आइज़ हैं वो क्यों हम कलर देख पा रहे हैं, क्यों हमें लग, क्यों हमें कोई कलर नज़र आ रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है हमारे पास। तो जैसे यहाँ पे मैंने आपको बताया कलर्स को लेके कि कोबाल्ट टू जो है हमारे पास this is pink in colour. और एक और वेरी इंटरेस्टिंग थिंग भी है, This is aqua solution, that is ये एक्वा सॉल्यूशन में है कोबाल्ट का colour pink, that is cobalt two, ठीक है। अगर मैं आपको कहूँ कि मैंने जैसे cobalt two, this is octahedral complex, ठीक है, this is pink in colour, लेकिन अगर मैं यहाँ पे इसका कोऑर्डिनेशन नंबर चेंज कर दूँ, ठीक है, यहाँ पे ऑक्टाहेड्रल से मैंने यहाँ पे अमोनिया डाला, सॉरी आप सिंपल एग्जांपल क्लोर, मैं इसका कम्प्लेक्स बनाने जा रहा हूँ एक इन टेट्राहेड्रल ऑक्सीडेशन स्टेट। मान लो मेरे पास है कोबाल्ट टेट्राक्लोराइड, ठीक है, यहाँ से मैंने हेक्सा एक्वा को, कोबाल्ट को कन्वर्ट किया इनटू दी कोबाल्ट टेट्राक्लोराइड, ठीक है, तो हमारे पास ये जो कलर हुआ यहाँ से चेंज हो जाएगा, ठीक है, this is now this becomes blue. Although यहाँ भी कोबाल्ट टू है, यहाँ पे भी कोबाल्ट टू है, लेकिन हुआ क्या, यहाँ ऑक्टाहेड्रल था, यहाँ टेट्राहेड्रल है, ठीक है, कलर चेंज हो गया, this is pink, this is blue. Similarly nickel two जो है आपका ग्रीन है, एक्वा सोल्यूशन निकल टू का, ये जो इसका एक्वा सोल्यूशन है सेम कम्प्लेक्स आएगा निकल, ठीक है, छः वाटर ऑक्टाहेड्रल। अगर मान लो मैं इसमें अमोनिया डाल दूँ, ठीक है, मैंने इसमें अमोनिया डाल दिया, अब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ से इसका हेक्सा कोऑर्डिनेटर कम्प्लेक्स ही बना रहा हूँ, ठीक है, निकल हेक्सा कोऑर्डिनेटर कम्प्लेक्स बना रहा है हमारे पास, ऑक्टाहेड्रल इसका ज्योमेट्री रहेगी। तो यहाँ पे तो ये ग्रीन है निकल, ठीक है, ये जो कलर है this is due to formation of this complex, that is nickel in plus two oxidation state, ठीक है, लेकिन अमोनिया की एडिशन के साथ ये जो कलर हुआ वो चेंज होके ब्लू हो गया, ठीक है। तो मेन क्वेश्चन आपका यही है कि वाई कलर जो है वो चेंज क्यों हुआ और ये कलर जो है वो अराइज किस तरह से होता है। तो जो आज हम चीज़ करने जा रहे हैं दैट इज़ कि कलर जो है वो कहाँ से प्रोड्यूस होता है, हमारी आई क्यों कलर देख पाती है। तो जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी बता ही दिया कि जो आपके transition metals जो भी इनके कंपाउंड होते हैं ऑलमोस्ट मैक्सिमम, ठीक है, मोस्ट ऑफ द जो transition metal compounds होते हैं वो कलर्ड होते हैं हमारे पास, either in their solid state या फिर अगर हम बोलें हम सॉल्यूशन फॉर्म में, ठीक है। तो जो transition metals के हमारे कंपाउंड्स हैं usually maximum most of the compounds जो भी हैं दे आर coloured, ठीक है, either in their solid state, ठीक है, और इन देयर सॉल्यूशन फॉर्म, ठीक है, या तो सॉल्यूशन की फॉर्म में आपके पास कलर होगा इनका, या फिर आप अगर सॉलिड स्टेट में लेके चलें तब भी आपके पास कलर्ड रहें। जैसे आपने देखा ही है पोटाशियम परमैंगनेट, पोटाशियम डाइक्रोमेट, वो बड़े बड़े बहुत ही इंटेंस कलर के होते हैं। तो अभी मैं उनके अंदर डीप में नहीं जाऊंगा कि उनके अंदर क्या हुआ क्या नहीं हुआ। तो यू पहले हम कलर की बात करते हैं कि हमारी आईज़ जो होती हैं, human eyes, why they see coloured, क्यों हमें कलर नज़र आ रहा है। तो जब भी कोई सब्सटेंस, ठीक है, एटम, मॉलिक्यूल या कंपाउंड कोई भी, ठीक है, जब वो किसी प्रॉपर फ्रीक्वेंसी की लाइट एब्जॉर्ब करता है, ठीक है, whenever a substance it will absorb a light of proper frequency. तो होता क्या है हमारे पास, जैसे ही वो लाइट एब्जॉर्ब करेगा तो हमारे पास होगा क्या, जो इलेक्ट्रॉन्स होंगे उस सब्सटेंस के वो एक्साइट कर जाते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन एक्साइट कर जाएँगे कहाँ पे, लोअर एनर्जी लेवल से, ठीक है, जो हमारे लोअर एनर्जी लेवल्स हैं वहाँ से एक्साइट करके हायर एनर्जी लेवल्स में चले जाएँगे, ठीक है। और ऐसा हुआ कब, जब हमारे सब्सटेंस ने क्या किया, जब लाइट एब्जॉर्ब की, लेकिन मैंने साथ में एक वर्ड मेंशन किया that is of proper frequency, ठीक है। मतलब आपके पास एक पर्टिकुलर रीजन होगा, उसी रीजन के अंदर अगर लाइट एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है, तो हमारे पास वैसे तो इलेक्ट्रॉन जो भी सब्सटेंस होता है वो प्रॉपर जब फ्रीक्वेंसी उसको मिल जाती है किसी रीजन के अंदर, तो उसके इलेक्ट्रॉन जो है वो एक्साइट कर जाते हैं लोअर एनर्जी लेवल से हाई एनर्जी लेवल्स में। लेकिन हम बात किसी कर रहे हैं कि हमें कलर कहाँ नजर आएगा, ठीक है, तो हम सिर्फ कलर्ड सब्सटेंसेस की बात करेंगे। तो जो कलर्ड कंपाउंड्स होते हैं हमारे पास, दे यूजुअली एब्जॉर्ब, ठीक है, जो हमारे कलर्ड कंपाउंड्स होंगे दे यूजुअली एब्जॉर्ब्स। अब आपको सभी को, अब सभी को पता ही है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में हमारे पास डिफरेंट रीजन्स होते हैं, जहाँ पे हमारे पास cosmic gamma rays, UV region, IR region, visible region, microwave region, इस तरह से अलग अलग रीजन्स हैं। तो उनमें से जो हमारा कलर होता है, जो कलर्ड कंपाउंड होंगे, they usually absorb in visible region, ठीक है, coloured compounds absorbs in visible region. तो मतलब हमारे पास क्या हुआ बोलने का कि जो भी हमें कलर नज़र आएगा वो इस रीजन के अंदर आता है, ठीक है, हमारा कलर विजिबल रीजन के अंदर नज़र आएगा। तो अगर हमारा एब्जॉर्प्शन इस रीजन के अंदर होता है, ठीक है, तो हमारी आई जो है वो कलर देख पाएगी, ठीक है। तो जैसे मैंने आपको कहा सब्सटेंस जो है वो प्रॉपर फ्रिक्वेंसी की जो लाइट होगी उसको एब्जॉर्ब करेगा, तो प्रॉपर फ्रिक्वेंसी कौन सी हुई, विजिबल रीजन के अंदर, ठीक है। लाइट एब्जॉर्ब करेगा तो उसके इलेक्ट्रॉन जो है वो लोअर एनर्जी लेवल से हाई एनर्जी लेवल में एक्साइट हो जाएँगे, ठीक है। तो होगा क्या हमारे पास, तो हमारी जो आई होगी, ठीक है, तो आ, हमारे पास जो भी हमारे पास सनलाइट में जो भी हमारे पास मिक्सचर होता है सभी कलर्स का, ठीक है, जो भी हमारी सनलाइट है उसके अंदर जितने भी कलर्स होते हैं उन सभी का जो मिक्सचर होगा उसको देखेगी, ठीक है। अ, तो पहले तो हम विजिबल रीजन की बात करते हैं। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम के अंदर जो विजिबल रीजन, इसको तो यूजुअली हम ऐसे 400 टू 800 नैनोमीटर लिखते हैं, ठीक है, this is 400 to 800 nanometre. लेकिन 200 टू 400 हमारा जो होता है दैट इज़ यूवी रीजन। तो हमारे पास आप सभी को पता ही है जो हमारी सनलाइट होती है that is a white light, it consist of seven colours, ठीक है, उसके अंदर सेवन कलर्स होते हैं विबग्योर। तो हमारी जो आईज़ होगी, ठीक है, जब कोई सब्सटेंस इन कलर्स को एब्जॉर्ब करेगा तो हमारी जो आईज़ होगी वो इन मिक्सचर देखेगी इन सभी कलर्स का, ठीक है। तो हमारी आई जो है वो इन सभी कलर्स का मिक्सचर देखेगी। तो मैं पहले बात कर लेता हूँ आपके पास कि हमारे जो सनलाइट है उसके अंदर सात कलर्स होते हैं। तो अगर हमारा कोई सब्सटेंस जो है, ठीक है, अगर वो सारे के सारे कलर एब्जॉर्ब करता है एक्सेप्ट वन, ठीक है, एक को छोड़ के, तो हमारी जो आईज होगी, ठीक है, वो जो उसने एब्जॉर्ब नहीं किया उसको दिखेगी, ठीक है। तो आई यूजली हमारी जो कम्प्लीमेंट्री कलर होता है, ठीक है, जो कम्प्लीमेंट्री कलर होगा कलर विजन में, उसको देखेगी, ठीक है। तो पहले तो हम कुछ एक जनरल सी बातें कर लेते हैं। मान लो कि मैंने कहा ये कोई सब सैंपल है मेरा, this is simple a sample, ठीक है। हमारी पहले तो सनलाइट के बारे में आपको पता होना चाहिए कि जो हमारी सनलाइट होती है उसके अंदर अगर हम उसको प्रिज्म से पास करें तो हमारे पास suppose this is a prism और मैंने यहाँ से सनलाइट पास की तो ये जो सनलाइट होती है it will split into seven colours, ठीक है। यहाँ से हमारे सात कलर्स जो हैं वो बन के आएंगे, दिस विल बी सेवन। अब आप सभी को पता ही है दिस इज विबग्योर। ये सात कलर्स जो होते हैं वो सनलाइट के अंदर होते हैं, that is red, orange, yellow, green, blue, indigo and violet, ठीक है। तो ये जो सात कलर हैं यही हमारे पास इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम में जो हमारा विजिबल रीजन है इसको भी कंस्टिट्यूट करते हैं। तो आपको ये पता होना चाहिए। तो यूजली हमारा, अ, मैं स्टार्टिंग और एंडिंग की बात करता हूँ, जो हमारा वायलेट जो कलर होता है, ठीक है, ये जो वायलेट कलर है, अ, ये यूजली हमारे पास 430 और 380 नैनोमीटर के बीच में लाई करता है। तो दैट मीन्स जो विजिबल रीजन हुआ 400 टू 800 नैनोमीटर, ठीक है, इससे 20 नैनोमीटर पीछे जो हमारा यूवी रीजन आता है वहाँ तक हमारा, अ, विजिबल रीजन जो है वो बिलोंग करेगा, ठीक है। इसको हम फार और, अ, इसकी नियर की टर्म में जाते हैं, लेकिन अभी हम इसके ऊपर नहीं जाएंगे। तो सिंपली आप फोर थ्री एट्टी नैनोमीटर से स्टार्ट करेंगे हम। अगर आप ऐसा भी लेके चलें कि थ्री एट्टी नैनोमीटर से हमारा विजिबल रीजन स्टार्ट हो गया है और जो हमारा रेड का जो कलर होता है, अ, this is usually in 700 to 620 nanometer, this is 700 to, uh, 620 nanometer, ठीक है, ये 700 to 620 nanometer, 700 to, this is 700 to 620 nanometer, ठीक है। तो यहाँ तक हमारा जो है वो विजिबल रीजन जो है रेड, उसमें रेड लाइट जो है वो एब्जॉर्ब करती है। तो अब मैं बात कर रहा था कि मान लो, ठीक है, हमारे पास कोई सैंपल है, जैसे हम एग्जांपल लेके चले, दिस इज अवर सैंपल, ये हमारा सैंपल है, ठीक है, दिस इज अवर सब्सटेंस, कोई भी हमारा सब्सटेंस है, अगर ये सनलाइट से सारे के सारे कलर्स को एब्जॉर्ब कर ले, ठीक है, हमारी सनलाइट आ रही है वाइट लाइट, तो उसके अंदर सात कलर होते हैं, ठीक है, जैसे हमने ऑलरेडी मेंशन किया, ये सात कलर आ रहे हैं, ठीक है, विबग्योर। अगर वो इन सभी कलर्स को एब्जॉर्ब कर लेती है, ठीक है, एब्जॉर्ब कर लिया, दैट मीन्स यहाँ से कोई भी कलर रिफ्लेक्ट नहीं हुआ, यही हुआ, सातों का सातों कलर जो है आपके एब्जॉर्ब हो गए और कोई कलर रिफ्लेक्ट नहीं हुआ। तो मैंने आपको क्या कहा था कि तो कि जब भी कोई सैंपल जो है वो लाइट एब्जॉर्ब करेगा तो हमारी आई जो होगी वो क्या देखेगी, हमारे पास जो रिमेनिंग कलर्स होते हैं उनको देखेगी, ठीक है। तो दैट मीन्स जो कलर हमारी आईज़ को रिफ्लेक्ट होंगे हमारी आईज़ जो है वो उनको देखेगी। तो अगर सारे के सारे कलर्स जो वाइट लाइट के अंदर है, सनलाइट के अंदर, अगर इसको एब्जॉर्ब कर लेता है हमारा सब्सटेंस, दैट मीन्स यहाँ से कुछ भी हमारी आईज़ तक नहीं पहुँचेगा, nothing, nothing will reflect on our eyes, that means हमारी आईज़ कुछ भी नहीं देख पा रही है, तो सब्सटेंस जो है it will appear as a black, ठीक है, हमारी आईज़ को वो सब्सटेंस ब्लैक अपीयर होगा, ठीक है। तो ध्यान में रखना है जब भी कोई सब्सटेंस आपका सारे के सारे कलर एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है, हमारी आईज़ तक कुछ भी नहीं पहुँचने वाला है, तो वी आर गेटिंग ब्लैक, ठीक है। अगर हमारे पास अब सब्सटेंस क्या करता है, ठीक है, अब हमारा जो सैंपल है, ठीक है, जो सैंपल है हमारा, अब ये करता है कि सारे के सारे कलर्स जो हमारे पास आ रहे हैं, ठीक है, जो भी हमारे वाइट लाइट से, हमारे सनलाइट से सारे के सारे कलर आ रहे हैं, अगर इन सभी को रिफ्लेक्ट कर देता है ये, ठीक है, अगर ये सारे के सारे कलर्स जो है इनको रिफ्लेक्ट कर देता है, ठीक है, सातों सातों कलर हमारे रिफ्लेक्ट हो गए हैं, तो सातों के सातों कलर जो है हमारी आईज तक पहुंचेंगे, ठीक है। अगर हमारे पास सैंपल सारे के सारे कलर जो है उनको रिफ्लेक्ट कर देता है, that means our eyes will see a mixture of these colours, ठीक है, इन सभी को देखेगी तो हमारी आईज को ये सारे के सारा वाइट या फिर कलरलेस नजर आएगा, ठीक है। अगर सारे के सारे एब्जॉर्ब हो गए तो ब्लैक नजर आता है, अगर सारे के सारे रिफ्लेक्ट होके हमारी आईज तक पहुँच गए that means substance will appear as a white, ठीक है। तो अब हमारी, अगर हमारे इन कलर्स में से कोई एक कलर मिस हो जाए, ठीक है, अगर इनमें से कोई एक कलर मिस हो जाए तो हमारी आईज जो है उसका कम्प्लीमेंट्री कलर जो है वो देखती है, ठीक है। तो आपने जो first important very important thing है उसको जो आपने ध्यान में रखना है, ठीक है, कि हमारे पास हम, हमारी जो आईज़ है, ठीक है, वो देखेगी क्या, हमारी आई जो है वो आपके पास यूजुअली कम्प्लीमेंट्री कलर जो है वो देखती है, ठीक है। आईज जो है हमारी it uses, eye uses complementary colour, ठीक है, it uses complementary colour in the colour vision. तो दैट मीन्स अब हमारे पास क्या रहेगा कि जब भी हमारा कोई सैंपल जो है it will absorb a photon of light that is visible light, ठीक है। जब भी हमारा सैंपल, दैट इज मैंने सैंपल जैसे लिया, अगर ये हमारे पास फोटोन एब्जॉर्ब करता है विजिबल लाइट के, तो अगर जो एब्जॉर्ब करने के बाद जो हमारा कम्प्लीमेंट्री कलर होगा, ठीक है, उस लाइट का जो हमारा कम्प्लीमेंट्री कलर होगा हम उसको देख सकते हैं, ठीक है। और जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी कहा, अगर सब कुछ एब्जॉर्ब कर ले तो ब्लैक आएगा, अगर कुछ भी एब्जॉर्ब नहीं करता है, सारे के सारे हमारी आइज़ तक पहुँच जाते हैं तो वो हमें कलरलेस अपीयर होगा। लेकिन अगर कुछ एब्जॉर्ब कर लेता है तो जो भी हमारे पास आइज़, हमारी जो आइज़ होगी वो बाकी जो कलर हमारे पास रिफ्लेक्ट होके आ रहे हैं वो हमारे पास उनके थ्रू देखेगी, ठीक है। तो जो एब्जॉर्ब किया होगा उसका जो हमारे पास कम्प्लीमेंट्री कलर होगा that our eyes will see, ठीक है। तो एग्जाम्पल लेके चलते हैं हम इस चीज़ को लेके, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मान लो कि जब मैंने कोई कलर जो है वो विजिबल लाइट से रिमूव कर दिया, ठीक है, when a colour is remove from the white light, बोलने का मतलब ये है कि सपोज ये मेरा सैंपल है, दिस इज, मान लो मेरे पास कोई स्ट्रिप है ये, ठीक है, दिस इज अ स्ट्रिप, यहाँ पे हमारे पास वाइट लाइट आ रही है, तो वाइट लाइट के अंदर हमारे पास सेवन कलर्स होंगे, ठीक है, ये सेवन कलर्स आ गए हमारे पास, ठीक है। अब मान लो यहाँ से आपके पास सेवन कलर्स आ रहे हैं और जो छः कलर्स हैं वो आपके पास रिफ्लेक्ट हो गए, ठीक है। ये आपका सैंपल है, इसके ऊपर आपके पास वाइट लाइट जो आपकी, जो आपने लाइट स्ट्राइक की उसके अंदर आपके पास सात कलर होंगे, उनमें से छः कलर जो है वो रिफ्लेक्ट हो गए, ठीक है। तो दैट मीन स्ट्रिप कर क्या रही है, सिर्फ एक कलर को एब्जॉर्ब कर रही है, ठीक है, और छः के छः को वो क्या कर रही है, रिफ्लेक्ट कर रही है, ठीक है। तो मान के चलो कि विबग्योर है आपके पास, दिस इज विबग्योर, इस विबग्योर में से मैंने क्या कहा कि मान लो मैंने इंडिगो लाइट ले ली, ठीक है, तो हमारे सैंपल ने सिर्फ और सिर्फ इंडिगो लाइट को एब्जॉर्ब किया, ठीक है। तो जो हमारी इंडिगो लाइट होती है, जो उसका रीज़न होगा हमारे पास, उस रीज़न में एब्जॉर्ब करेगी। जैसे जो मैंने आपको बताया 400 टू 800 नैनोमीटर, इस रीज़न में हमारे पास जो इंडिगो रीज़न होगा उस लाइट को ये एब्जॉर्ब करेगा हमारा सैंपल, ठीक है, बाकी सबको उसने रिफ्लेक्ट कर दिया है। तो दैट मीन्स अब हमारे पास जो इस लाइट का हमारा जो कम्प्लीमेंट्री कलर होगा, हमारी आइज़ जो है उस हमारी आइज़ को वो अपीयर होगा, ठीक है। तो इंडिगो जो है इसका जो हमारे पास कम्प्लीमेंट्री कलर होता है दैट इज़ येलो, ठीक है। इंडिगो का कम्प्लीमेंट्री कलर है हमारे पास येलो। तो दैट मीन्स हमारी आइज़ क्या कर रही है, सैंपल देख रहा है हमारा कि ये सात में से एक कलर एब्जॉर्ब कर रहा है, छः को अपने में से रिफ्लेक्ट होने दे रहा है, ठीक है। तो हमारे पास जो इस जो जो कलर एब्जॉर्ब होगा उसका जो कम्प्लीमेंट्री कलर होगा वो हमारी आइज़ को अपीयर हो जाएगा, ठीक है। तो हमारी आइज़ के लिए कम्प्लीमेंट्री कलर इंडिगो का है येलो। तो ये जो हमारा सैंपल है दिस विल अपीयर, ये जो मैंने स्ट्रिप आपको कही this will appear as a yellow to our eyes, ठीक है। तो अब नेक्स्ट थिंग, अब आप सभी यही सोचेंगे कि कम्प्लीमेंट्री कलर हम किस तरह से याद रखेंगे, क्योंकि आप सभी को कम्प्लीमेंट्री कलर पता होना चाहिए। तो कम्प्लीमेंट्री कलर के लिए आपके पास एक वैगन व्हील बनता है, ठीक है, एक वैगन व्हील बनाते हैं हम इसके लिए। This is wagon wheel for the complementary colour, ठीक है। इसके अंदर हम कलर्स जो है आपके उनको लिखते हैं, ठीक है।
तो ये सिंपल है, स्टार्टिंग कर, कर रहा हूँ मैं विबग्योर से, ठीक है। स्टार्टिंग करेंगे हम इजीली विबग्योर, इसमें आप इंडिगो को ओमिट करेंगे, दिस इज विबग्योर, ठीक है। तो यहाँ से आप देख सकते हैं जो आमने सामने होंगे एक दूसरे के, ठीक है, वो उनके एक दूसरे के कम्प्लीमेंट्री कलर रहेंगे। तो अगर मैं आपको बोलूँ कि रेड का कम्प्लीमेंट्री कलर कौन सा है तो इट विल बी ग्रीन, ठीक है। ब्लू का कम्प्लीमेंट्री कलर कौन सा है, ऑरेंज। येलो का कम्प्लीमेंट्री कलर वायलेट, वायलेट का येलो, इसी तरह ऑरेंज का ब्लू। लेकिन कई बार हमारे पास क्या होता है, अब अगर आप सोचो कि रेड लाइट एब्जॉर्ब की तो हमारे पास ग्रीन ही कम्प्लीमेंट्री कलर होता है, वही आना चाहिए। लेकिन कई बार हमारे पास कम्बिनेशंस में भी आ जाते हैं। जैसे मान लो कोई सब्सटेंस जो है वो रेड लाइट एब्जॉर्ब कर रहा है, ठीक है, तो ऑल्दो कम्प्लीमेंट्री कलर तो हमारा ग्रीन है, तो इट मे अपीयर ब्लू, क्योंकि यहाँ ब्लू और ग्रीन का कॉम्बिनेशन हो सकता है, वैसे ही ग्रीन येलो का कॉम्बिनेशन हो सकता है। तो इस तरह से भी हमारे पास रहता है। तो मैं आपको सिंपल एक एग्जांपल लेके चलता हूँ। अब आप सभी ने लैब्स में देखा ही है कॉपर टू, ठीक है। मान लो मेरे पास सैंपल है कॉपर टू का, और मैंने एक टेस्ट ट्यूब ले ली, ठीक है, सपोज दिस इज मैंने सैंपल ले लिया जिसके अंदर हमारे पास कॉपर टू का सोल्यूशन है। तो इसके अंदर है हमारे पास कॉपर टू सोल्यूशन। तो ये तो बताने की ज़रूरत भी नहीं है, आप सभी को पता है कॉपर टू जो है इसका जो सोल्यूशन होता है this is blue in colour, ठीक है। तो अब हमारे पास आपकी जो वाइट लाइट है, ठीक है, जो आपकी सनलाइट है, इसके जो सेवन कलर्स हैं, ठीक है, इसके जो सेवन कलर्स आएँगे, इन सेवन कलर में से, ठीक है, हमारे पास ये जो सैंपल है वो ब्लू कब नज़र आएगा, जब हमारे पास अ, ये जो सैंपल होता है कॉपर टू का, ऑल्दो ब्लू तब नज़र आएगा जब ये ऑरेंज लाइट एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है। लेकिन हमारे पास सैंपल जो होता है ये कॉपर टू का, ये this will absorb light in the red region, ठीक है, रेड और ऑरेंज रीजन में ये एब्जॉर्ब करता है, रेड और ऑरेंज जो लाइट होती है इसको एब्जॉर्ब, इसको एब्जॉर्ब करेगा, ठीक है, रेड और ऑरेंज रीजन में यहाँ पे एब्जॉर्ब करता है लाइट को। तो what we see, what we see actually is the complementary colour to these red and orange, ठीक है। रेड और ऑरेंज रीजन में एब्जॉर्ब कर रहा है तो हमारी आईज जो है इनका जो कम्प्लीमेंट्री कलर होगी उसको देखेगी। तो जैसे कि रेड का कम्प्लीमेंट्री कलर है ग्रीन, ठीक है, और ऑरेंज का कम्प्लीमेंट्री कलर है ब्लू, ठीक है। तो इनका जो कॉम्बिनेशन होगा वो हमारी आईज को नज़र आता है, ठीक है। तो यहाँ से हमारे पास जो सैंपल जो होगा that will appear as a blue, ठीक है। ये जो कम्प्लीमेंट्री कलर होगा दैट मीन्स यहाँ से ये जो लाइट्स आ रही हैं यहाँ से सिर्फ और सिर्फ रेड और ऑरेंज लाइट जो है इसी रीजन में एब्जॉर्ब करता है आपका ये कॉपर टू सोल्यूशन, ठीक है। बाकी सबको अपने में से पास होने देगा, रिफ्लेक्ट कर देगा, लेकिन रेड और ऑरेंज लाइट को एब्जॉर्ब कर लेगा। तो हमारी जो आईज होगी वो इन रेड और ऑरेंज का जो कम्प्लीमेंट्री कलर है, ठीक है, इसको देखती है। दैट इज़ जो हमारा ग्रीन और ब्लू है, यहाँ से हमारा साइन कलर आता है, दैट इज़ ब्लू जो है हमारा वो अपीयर होके आएगा आपके पास, ठीक है।
तो मैं जल्दी से जो जो मैंने अभी तक बोला मैं उसको समराइज़ कर देता हूँ, फिर उसके बाद हम नेक्स्ट चलते हैं आगे कि जब भी आपका कोई सैंपल होगा, ठीक है, whenever substance that will absorb light of proper frequency in the visible region, तो जो हमारे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो लोअर एनर्जी लेवल से एक्साइट होकर हायर एनर्जी लेवल में पहुँच जाते हैं। तो हायर एनर्जी लेवल में पहुँचने के बाद जो हमारे एब्जॉर्प्शन हुआ होगा, ठीक है, तो उसका जो हमारा कम्प्लीमेंट्री कलर होगा, हमारी आई जो है वो उसको देख पाएगी, ठीक है। अगर हमारी आई जो है अगर उसके पास तक कोई भी रिफ्लेक्ट होकर लाइट नहीं पहुँच रही है, दैट मीन्स सैंपल ने सारा का सारे कलर्स एब्जॉर्ब कर लिए हैं, तो हमारी आइज़ को कुछ भी नहीं दिखेगा, that will appear as black. लेकिन अगर सारे के सारे कलर जो है रिफ्लेक्ट होकर हमारी आइज़ के पास पहुँच रहे हैं, that means that sample will be colourless, ठीक है। तो मतलब वो जो सैंपल होगा कलरलेस रहेगा। तो इसका मतलब ये कि कलर आने के लिए एटलीस्ट वन जो है हमारा, मतलब एक तो आपके पास कोई ना कोई कल, जो लाइट होनी चाहिए वो एब्जॉर्ब होनी ही चाहिए, ठीक है। तो अब हम बात करते हैं transition metals को लेके। अब जो हमारा नेक्स्ट इसमें टॉपिक है कलर्स, ये तो सिंपल बात की कि कलर्स जो है वो क्यों अराइज करता है। अब हम अपने टॉपिक के ऊपर आते हैं कि वाई transition metals जो होते हैं they are coloured. Same concept आएगा कि transition metals में भी आपके पास नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो जब वो आपको विजिबल रीजन की लाइट जब वो एब्जॉर्ब करेंगे तो इलेक्ट्रॉन्स प्रमोट होकर हाई एनर्जी लेवल में चले जाएँगे और वहाँ से हमारे पास कलर जो है वो अकॉर्डिंग टू दैट हमारे पास अपीयर होगा। अब एक वेरी इंपॉर्टेंट इंटरेस्टिंग थिंग भी है कि transition metals जो है इनके जो कंपाउंड है वो कलर्ड है, लेकिन ये जो बिहेवियर है transition metals का, अगर मैं इसको कंपेयर करूँ एस एंड पी ब्लॉक से, ठीक है, तो ये डिफरेंट है बहुत, क्योंकि एस और पी ब्लॉक के जो कम्प्लेक्सेस होते हैं दे आर यूजुअली कलरलेस, ठीक है, वो कलर नहीं होते हैं इतने, उनका कलर नहीं होता है, वो यूजुअली वाइट रहते हैं। तो ये जो बिहेवियर है transition metals का, दिस इज़ समवट डिफरेंट। तो ऐसा क्यों होता है हमारे पास? तो transition metals होते हैं उनके अंदर हमारे पास क्या होता है, दिस देयर इज़ इनकम्प्लीट, ठीक है, transition metals में हमारे पास इनकम्प्लीट पेनल्टीमेट शेल होती है, जो हमारी सब शेल है that is N minus one D, ठीक है, दिस इज़ इनकम्प्लीट, ठीक है। तो इनकम्प्लीट होगी दैट मीन्स यहाँ पे प्रेजेंस हो रहेगी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स की, ठीक है। Transition metals में हमारे पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे, दे हैव अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। तो जब भी आ, हम सूटेबल फ्रिक्वेंसी की लाइट जो है इनके ऊपर स्ट्राइक करवाएँगे तो हमारे पास ये जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं in the D sub shell they will get excited to the high energy levels. तो क्वेश्चन ये है क्या हमारे पास ऐसे एनर्जी लेवल्स जो हैं वो पॉसिबल हैं कि नहीं है। तो पहली चीज़ तो आप सभी को ये पता होना चाहिए कि हमारे पास जो डी ऑर्बिटल्स होता है, जो हमारी डी सबशेल है, ठीक है, जो हमारी डी सबशेल होती है हमारे पास, ठीक है, इसके अंदर हमारे पास पाँच ऑर्बिटल्स होते हैं, ठीक है। पहले मैं सबशेल के ऊपर चलता हूँ कि जो हमारी डी सबशेल्स है ठीक है। इसके अंदर हमारे पास पांच ऑर्बिटल्स होते हैं। तो आप सभी ने पढ़ा ही है, जो तीन हमारे ऑर्बिटल्स होते हैं that is D X Y, D Y Z और डी जेड एक्स, ठीक है। इन सभी के जो लोब्स होती हैं, जो इनके स्ट्रक्चर जब हम बनाते हैं तो इन सभी की लोब्स जो होती हैं वो एक जैसी रहती हैं, मतलब विद इन द प्लेन्स होती हैं। और जो हमारे दो ऑर्बिटल्स बच जाते हैं इनकी जो लोब्स होती है वो अलोंग दी एक्सिस होती हैं। तो आप सभी को पता ही है। तो इससे हमारे पास क्या होगा, जो एनर्जीज होगी इन दोनों, यहाँ से हमारे दो सेट बन के आ रहे हैं, एक अलोंग दी प्लेन है हमारे पास, इनकी जो लोब्स है अलोंग द प्लेन्स हैं, और इनकी जो है वो अलोंग दी एक्सिस होती है, ठीक है। इनकी जो लोब्स हैं इन बिटवीन द प्लेन्स रहती है, और D X Y, D Y Z, D और D Z X orbital, sorry. तो इनकी जो लोब्स होती है इन बिटवीन द प्लेन्स रहती हैं, तो मतलब इनकी एनर्जी जो है वो एक जैसी रहेगी। और ये जो दो ऑर्बिटल्स हैं इनकी लोब्स अलोंग द एक्सिस होती है, तो इनकी जो एनर्जी है वो एक जैसी रहेगी। दैट मीन्स अब डी सबशेल के अंदर हमारे पास दो सेट बन गए हैं ऑर्बिटल्स के, ठीक है। दैट मीन्स एनर्जी इन दोनों की अलग अलग होगी। तो दैट मीन्स हमारे पास क्या हुआ, दो लेवल्स बन के आ चुके हैं एनर्जी लेवल्स। तो जब भी हमारे पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे, जब हम उनको एनर्जी प्रोवाइड करवाएंगे, ठीक है, विजिबल रीजन में, तो इनको वो इलेक्ट्रॉन्स होंगे वो भी वो एनर्जी अब्जॉर्ब करने के बाद एक्साइट हो जाएंगे इन एनर्जी लेवल्स के बीच में, ठीक है। तो this is main reason for the colour in case of transition metals, that is transitions हो रही है हमारे पास, ठीक है। इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो एक्साइट हो रहे हैं एक एनर्जी लेवल से दूसरे एनर्जी लेवल के अंदर, ठीक है। एक्साइटेशन हो रही है इलेक्ट्रॉन्स में, ठीक है, एक एनर्जी लेवल से दूसरे एनर्जी लेवल में, which is the main reason कि वो कलर शो करते हैं। और ये हो कहाँ रहा है, ये सब कुछ, सब कुछ हो रहा है हमारे पास डी सबशेल के अंदर, ठीक है। तो इसी को हम बोलते हैं ट्रांजिशन हो रही है एक एनर्जी लेवल से दूसरे एनर्जी लेवल में। तो ट्रांजी लेवल कौन से हैं, दोनों ही डी के लेवल हैं, ठीक है। तो this is D D transition. तो ये ध्यान रखना है, colour arises due to D D transition in case of transition metals. अभी आपके सिलेबस के अकॉर्डिंगली सिर्फ इतना ही है कि डी डी ट्रांजिशंस होती हैं। अब इनके बारे में डिटेल में मैं नहीं जाऊंगा कि ये फॉरबिडन होती है, क्या होती हैं, किस तरह से अलाउ करती हैं ये। तो सिंपल आपने अभी ध्यान में रखना है कि डी ऑर्बिटल्स जो हैं हमारे पास, इनमें दो सेट बन के आएंगे, इन दोनों की एनर्जी अलग अलग है, ठीक है। तो इनमें से लोअर एनर्जी वाला कौन सा होगा इसके बारे में तो हम आगे आपका एक पूरा चैप्टर है क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग, ठीक है। तो ये जो आपने देखा कि यहाँ से डी सबशेल दो में स्प्लिट हो गई है, इसी को हम क्रिस्टल फील्ड स्प्लिटिंग बोलते हैं, क्योंकि एनर्जी डिफरेंस यहाँ पे हमारे बीच में आ रहा है। तो ये जो ऑर्बिटल्स होते हैं वो इस तरह से स्प्लिट कर जाएंगे। So this is the basic pattern for the crystal field splitting, जिसको हम लेटर ऑन डिस्कस करेंगे। तो हमारे पास ट्रांजिशन इन दोनों एनर्जी लेवल्स के बीच में रहती हैं, जिसको हम डी डी ट्रांजिशंस बोलते हैं। तो this is the main reason that is why transition metals जो होते हैं they are coloured and they have incomplete N minus होना, तभी एक्साइटेशन हो रही है, अगर नहीं होंगे तो एक्साइटेशन नहीं होगी।
आई थिंक अब आपको यहाँ पर तो क्लियर होना हो ही जाना चाहिए कि transitionmetals में हमारे पास जो डी ब्लॉक होता है वो दो सेट ऑफ ऑर्बिटल्स में स्प्लिट होता है, ठीक है। One will be lower energy, other will be higher energy. तो जब भी हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स जो हैं वो उनको एनर्जी मिलेगी इन द विजिबल रीजन, वो एक्साइट हो जाएंगे लोअर एनर्जी लेवल से हाई एनर्जी लेवल में, ठीक है। और this is the main reason why they show D D D D excitation show कर रहे हैं वो। तो इसी की वजह से हमारे पास कलर जो है वो विजिबल रीजन में एब्जॉर्ब होगा और हमारे जो transitionmetals जो उनके आयंस है और इनके जो कंपाउंड होंगे वो हमारे पास रेडिएशन एब्जॉर्ब करते हैं विजिबल रीजन में, और आपके पास उनका जो कंप्लीमेंट्री कलर होगा वो हमें अपीयर हो जाएगा, ठीक है। अब जैसा कि मैंने आपको ऑलरेडी कहा, अगर हमारे पास कुछ एक शेल्स होती हैं जो कंप्लीटली फिल्ड होती हैं transitionmetals में, अगर हमारे पास कंप्लीटली फिल्ड कॉन्फ़िगरेशंस हो, ठीक है, if we have completely filled configuration, अगर हमारे पास कंप्लीटली फिल्ड कॉन्फ़िगरेशन होगी दैट मीन्स हमारे पास क्या हो रहा है, ये जो दो सेट बन के आ रहे हैं हमारे पास, ऐसे ही हुआ, तीन ऑर्बिटल्स एक हैं दो अलग हैं, अगर ये सारे के सारे कंप्लीटली फिल्ड हो गए इस तरह से, ठीक है, if they are completely filled like this, तो दैट मीन्स हमारे पास अब क्या होगा, अगर मैं इलेक्ट्रॉन एक्साइट करना चाहूँ तो कहाँ को एक्साइट होगा, ऊपर तो कोई ऑर्बिटल खाली है ही नहीं है, ठीक है। दैट मीन्स हमारे पास ट्रांजिशन नहीं होगी लोअर एनर्जी लेवल से हाई एनर्जी लेवल में। दैट मीन्स दीज कंपाउंड जो होते हैं दे, दे विल नॉट अब्जॉर्ब, ठीक है, कलर इन दिस रीजन। तो आपके पास क्या होंगे, they will appear as colourless, ठीक है। तो दैट मीन्स हमारे पास presence of unpaired electron should be there, ठीक है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होने चाहिए हमारे पास, जिसकी वजह से आपके पास जो है वो कलर आएगा, ठीक है। तो हमारे पास कंप्लीटली फील्ड जिनकी कॉन्फ़िगरेशन होती है, दैट इज जिंक, ठीक है, जिंक टू होता है, जिंक टू के बाद कैडमियम टू होता है एंड मरकरी टू, इसी सीरीज़ का। तो इनके जो कंपाउंड होते हैं दे आर कलरलेस, ठीक है, because of completely filled configuration D ten, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आता भी है एक एक दो दो नंबर कैसे कि why salt of zinc cadmium and mercury जो है दे आर कलरलेस, ठीक है, वाइल दैट ऑफ कोई और दे दिया आपको एग्जांपल कि कॉपर टू इज कलर्ड। तो इस तरह के आपको यहाँ पे बताना है कि they have completely filled D subshell, ठीक है, तो इनके पास कलर नहीं होगा, ठीक है। अगर हमारे पास, अगर हमारा कोई डी ऑर्बिटल जो है बिल्कुल एम्प्टी हो जाता है, ठीक है, एम्प्टी है, एम्प्टी कब होगा, एग्जांपल ले रहा हूँ मैं, मान लो मेरे पास स्कैंडियम थ्री है, ठीक है, स्कैंडियम थ्री में डी जीरो कॉन्फ़िगरेशन है, वैसे ही टाइटेनियम फोर, ठीक है, दिस इज डी जीरो। अब डी सबशेल में कोई इलेक्ट्रॉन ही नहीं है, जब इलेक्ट्रॉन ही नहीं है तो लोअर एनर्जी लेवल से हाई एनर्जी लेवल में प्रमोट कौन होगा, कौन एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा, दैट मीन्स वो भी आपके पास कलरलेस रहेंगे, ठीक है। तो मैं आपके पास कलर्स, अ, उनको डिस्कस कर लेता हूँ, ठीक है। कुछ एक आयंस के कलर मैं यहाँ पे लिखूंगा, ठीक है। मान लो this is transition metal ion, ठीक है। अब हमारे पास क्या है साथ में, अ, this is transition metal ion along with we have, इनकी आउटर कॉन्फ़िगरेशन लिख लेते हैं, आपके लिए इजी रह जाएगा। दिस इज आउटर कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। और मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, ठीक है। और यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ इनका colour. तो iron scandium three, outer electronic configuration D zero, ठीक है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो, तो क्या होगा ये, दिस विल बी कलरलेस। वैसे ही टाइटेनियम थ्री, तो टाइटेनियम थ्री में अब देखो this is D one configuration, ठीक है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, एक्साइटेशन होगी लोअर एनर्जी लेवल से हाई एनर्जी लेवल में, और ये जो होता है वो आपके पास पर्पल होता है कलर में, ठीक है, this is purple in colour. और वैसे ही vanadium three, this is D two configuration, ठीक है, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन दो, ठीक है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कैसे निकल रहे हैं वो हम नेक्स्ट टॉपिक में करेंगे मैग्नेटिक मोमेंट के अंदर, ठीक है, अ, वहाँ पे हम सीखेंगे थोड़ा बहुत इसके बारे में। तो वेनेडियम थ्री जो होता है this is green in colour. The next chromium three, this is D three. इसके कलर के बारे में तो आप सभी जानते हैं, ये पढ़ा ही आप सभी ने। अ, जो इसका एक्वा सोल्यूशन होता है दिस इज वायलेट और ग्रीन इन कलर, ठीक है, ये ग्रीन भी होता है एक्वा सोल्यूशन इसका, और वायलेट भी बोल सकते हैं आप इसको, वायलेट भी होता है ये वाला। तो आगे हम बात करते हैं मैंगनीज की। मैंगनीज प्लस टू में भी होता है, ठीक है, it is also in plus three oxidationstates. ये दोनों ऑक्सीडेशन स्टेट होती है। प्लस थ्री में ये वायलेट होता है, ठीक है, अगर प्लस थ्री है तो डी फाइव कन्फिग्रेशन, ठीक है, डी फाइव मतलब सॉरी डी फोर कन्फिग्रेशन, ठीक है। मैंगनीज के पास वैलेंस शेल में सात इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो अगर प्लस थ्री हुआ तो we it have four unpaired electron, अगर प्लस टू होता है then it is D five, ठीक है, पाँच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, ठीक है, पाँच होगा तो this is light pink in colour, this is light pink in colour. अब जो आपके मेन है उनके ऊपर चलते हैं हम। अ, पहला तो है आपका iron, F E plus two, then we have F E plus three. Iron plus two होगा डी सिक्स, प्लस थ्री हुआ डी फाइव, ठीक है। अब आप देखो यहाँ से हमारे पास मैंगनीज के बाद अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो है वो भी कम होना स्टार्ट हो जाते हैं, ठीक है। आयरन टू जो होगा हमारे पास this will have four unpaired electron, ठीक है, आयरन टू। और जो हमारा आयरन थ्री होता है, अ, D five, it have five unpaired electron, ठीक है। तो आयरन थ्री जो होता है हमारा this is, uh, yellow in colour, और आयरन टू तो मैंने आपको बताया this is green in colour. अब आयरन के बाद जो हमारा नेक्स्ट मेंबर है, uh, this is cobalt, cobalt two. Cobalt two होता है हमारा डी सेवन कन्फिग्रेशन, ठीक है, डी सेवन कन्फिग्रेशन, इनके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कम होके अब आ जाएँगे तीन, ठीक है, और कोबाल्ट टू है हमारा pink in colour. Cobalt two के बाद आ गया निकल टू, डी एट, इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है दो, ठीक है, और निकल टू जो होता है this is green in colour.
अब लास्ट में आ गया आपका कॉपर टू। कॉपर टू भाई आपका डी नाइन है, ठीक है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है एक, this is blue in colour. और लास्ट में आ गया आपका, अ, जिंक टू डी टेन, ठीक है, कलरलेस। कलरलेस क्यों है? अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है, कंप्लीटली फील्ड कॉन्फ़िगरेशन है, ठीक है। So this is the main reason why यहाँ से आपके कुछ एक सॉल्ट जो हैं वो कलर्ड होते हैं, कुछ एक कलर्ड नहीं होते हैं, ठीक है। So this is the very important thing जो आपको, अ, अंडर-, जिनके आपको अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि कलर आपके पास किस तरह से आ रहा है, ठीक है, अ, किस तरह से हमारे पास जो, अ, विजिबल लाइट एब्जॉर्ब होती है, किस तरह से सैंपल जो है आपका एब्जॉर्ब करेगा, और कब वो ब्लैक अपीयर होता है, कब वो वाइट अपीयर होगा, कब हमारी आईज जो है कम्प्लीमेंट्री कलर जो है वो देख पाती है। अब मैं जल्दी से हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है, अ, उसको भी फिनिश करता हूँ, ठीक है। हमारा जो अब नेक्स्ट टॉपिक है, अ, that will be, uh, magnetic moment, ठीक है। अब जो हमारा this is another very important topic, ठीक है, मैग्नेटिक मोमेंट की हम बात करेंगे। दिस इज नेक्स्ट टॉपिक जो है हमारा, this is magnetic moment, another very important topic, ठीक है। coordinationchemistry में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं colour एंड मैग्नेटिक मोमेंट, ठीक है। इनकी अलग ही ब्रांच है, coordinationchemistry एक आपकी अलग ब्रांच है, मैग्नेटोकेमिस्ट्री आपके पास एक अ-, अलग ब्रांच है। तो मैग्नेटिक मोमेंट के बारे में तो वैसे आप सभी ने थोड़ा बहुत फिजिक्स में भी पढ़ा ही होगा, ठीक है, कि हमारे पास मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ जो होती हैं आपके पास, दे यूजुअली अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स के थ्रू हम उनको मेजर करते हैं। तो हमारे पास मेनली दो तरह के सब्सटेंसेस होते हैं, ठीक है। फर्स्ट हमारे पास पैरामैग्नेटिक सब्सटेंस होता है, one we have paramagnetic substance, ठीक है, and second we have diamagnetic substance, ठीक है। तो पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस आपके क्या सब्सटेंसेस होते हैं, वो वाले substances which are strongly attracted by the magnetic field, ठीक है, substances which are strongly attracted by the magnetic field, the substances which are strongly attracted by the magnetic field, ठीक है, they are called as paramagnetic substances. और इनके अंदर जो पैरामैग्नेटिक प्रॉपर्टीज़ हैं वो क्यों अराइज करती हैं, ठीक है, क्यों अट्रैक्ट हो रहे हैं, they are attracted due to the presence of, due to presence of, इनके पास क्या होते हैं, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, ठीक है, due to presence of unpaired electron they are strongly attracted by the magnetic field, ठीक है, और इनको हम पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस बोलते हैं। सिमिलरली जो सेकंड है हमारे, uh, they are diamagnetic substances, these are our diamagnetic substances. तो ये ऐसे सब्सटेंसेस होते हैं, ठीक है, which are repelled by the magnetic field, ठीक है, which are repelled by magnetic field, ठीक है, जिनको मैग्नेटिक फील्ड जो है रिपेल करेगी। और इनके अंदर जो है आपके पास ऐसा क्यों हो रहा है, ठीक है, ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि इनके अंदर अनपेयर्ड की जगह अब पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। Due to the presence of paired, uh, paired electrons they are repelled by the magnetic field and they are called as diamagnetic substances. तो ये कुछ एक चीज़ें जो हैं वो आपको पता होना चाहिए कि पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस में हमारे पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और वो अनपेयर्ड, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जो हैं वो these are strongly attracted towards the magnetic field. और जो डायमैग्नेटिक सब्सटेंसेस होते हैं यहाँ पे पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और ये अपोज करते हैं हमारे पास अप्लाइड मैग्नेटिक फील्ड को। तो जैसे कि आप सभी ने फिजिक्स में पढ़ा ही है कि जब हमारे पास, अ, जैसे हमारे पास कोई चार्ज पार्टिकल जो है जब वो मूव करता है, ठीक है, जब आपका चार्ज पार्टिकल मूव करेगा, जैसे मान लो कि जैसे आपका इलेक्ट्रिक चार्ज जो है जब वो मूव, उसका, उसका जो मोशन होता है वो आपके पास मैग्नेटिक फील्ड जो है वो जनरेट करता है। तो सिमिलरली जो आपके पास इलेक्ट्रॉन्स होते हैं इनके अंदर भी वैसे ही मोशंस होते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन जो है वो अपने ऑर्बिटल के अराउंड जो है वो मूव कर सकता है और एज वेल एज वो अपनी स्पिन के अराउंड मूव कर सकता है, जिसको हम इलेक्ट्रॉन्स में स्पिन मोशन और ऑर्बिटल मोशन बोलते हैं। तो वहाँ से भी आपके इलेक्ट्रॉन जो है वो भी आपके पास एक वहाँ से मैग्नेटिक फील्ड जो है वो क्रिएट कर देता है, ठीक है। तो ये जो मैग्नेटिक फील्ड क्रिएट करते हैं या तो ये अप्लाइड फील्ड को अपोज करती है या फिर उसको अपने में से रेनफोर्स कर देती है, ठीक है। तो हमारे पास जो टोटल मैग्नेटिक मोमेंट होती है वो यूजुअली जो हमारे पास रिजल्टेंट रहता है individual, that is spin motion as well as orbital motion, उनका जो हमारा रिजल्टेंट रहता है उनके थ्रू हम निकालते हैं। तो मैं ज़्यादा डिटेल में जाने की बजाय अपने टॉपिक के ऊपर आता हूँ कि हमारा जो टॉपिक है दैट इज़ transition metals होते हैं, दे शो magnetic properties. तो जैसा कि आप सभी को पता है कि most of the transition metal के जो transition elements हैं, जैसे कि मैंने अभी भी लिखा, ठीक है, ये मैंने क्या आयंस की फॉर्म में लिखे, दे कंटेन्स अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। आप देख रहे हैं सबके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है। अगर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं दैट मीन्स वो पैरामैग्नेटिक होंगे, ठीक है। So most of the transition metals जो हैं वो पैरामैग्नेटिक होंगे नेचर में। दैट मीन्स अगर पैरामैग्नेटिक हैं then they are strongly attracted by the magnetic field, ठीक है। तो स्ट्रांगली अट्रैक्टेड होंगे मैग्नेटिक फील्ड की तरफ, तो इसकी वजह से वो क्या करेंगे, इसकी वजह से वो आपके पास पैरामैग्नेटिक करेक्टर जो है वो प्रोड्यूस करेंगे, ठीक है। अब नेक्स्ट थिंग हमारे पास ये आती है कि जो मैग्नेटिक करेक्टर होता है, ठीक है, जो मैग्नेटिक कैरेक्टर होता है हमारा, ठीक है, इस मैग्नेटिक करेक्टर को हम यूजली क्या करते हैं, एक्सप्रेस करते हैं in terms of a term that is magnetic moment, ठीक है। मैग्नेटिक करेक्टर को हम मैग्नेटिक मोमेंट की फॉर्म में एक्सप्रेस करते हैं, दैट इज सिंपल म्यू, ठीक है। तो जितने ज़्यादा हमारे पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे किसी भी सब्सटेंस के अंदर, ठीक है, उतनी ही ज़्यादा इसकी मैग्नेटिक मोमेंट होगी, ठीक है। Greater is the, greater be the number of unpaired electron, ठीक है, greater is the magnetic moment, greater be the magnetic moment. जितने ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन होंगे उतनी ही ज़्यादा आपकी मैग्नेटिक मोमेंट भी रहेगी और उतना ही ज़्यादा हमारा पैरामैग्नेटिक करैक्टर भी रहेगा उस सब्सटेंस के अंदर, ठीक है। और ये जो मैग्नेटिक मोमेंट होती है इसको हम एक्सप्रेस करते हैं in terms of Bohr magneton. इसको हम एक्सप्रेस करेंगे in terms of Bohr, this is magneton, ठीक है। बोहर मैग्नेटॉन्स में हम इसको एक्सप्रेस करते हैं। हमारे पास ये जो, अ, मैग्नेटिक मोमेंट होती है आपकी, ठीक है। तो मैग्नेटिक मोमेंट, जो टोटल मैग्नेटिक मोमेंट आएगी, आपको पता होना चाहिए जो टोटल मैग्नेटिक मोमेंट होती है हमारे पास इलेक्ट्रॉन्स के लिए, अ, this will arises due to two kind of motions, ठीक है। दो मोशंस होंगे। फर्स्ट जो होता है हमारा स्पिन मोशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। सेकंड जो होता है this is orbital motion of electron. तो इन दोनों का जो कॉम्बिनेशन होगा that will give you net magnetic moment. Total magnetic moment जो होगी हमारी वो इन दोनों का कॉम्बिनेशन होगा, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि what is spin motion and what is orbital motion, ठीक है। मान लो दिस इज न्यूक्लियस, ठीक है, ये आपका ऑर्बिट है, ठीक है। तो suppose this is our electron, तो इलेक्ट्रॉन क्या करेगा, यहाँ पे मूव करेगा अपने ऑर्बिट के अंदर, ठीक है। तो जब वो अपने ऑर्बिट में मूव करेगा, ठीक है, जब इलेक्ट्रॉन अपने ऑर्बिट के अंदर मूव करेगा तो उसकी जो, अ, ऑर्बिटल में मूवमेंट की वजह से आपके पास एक फील्ड जनरेट होगी, ठीक है, जो आपके पास एक नेट मैग्नेटिक मूव या यहाँ से आपके पास, अ, फील्ड जनरेट करेगा, that is what we called as orbital magnetic moment उसकी, ठीक है। अ, और सिमिलरली इलेक्ट्रॉन, सिमिलरली जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं हमारे, it can also spin around its own axis, ठीक है, अपनी एक्सिस के अराउंड भी स्पिन करेगा। तो जब अपनी एक्सिस के अराउंड स्पिन करेगा तो वहाँ से आपके पास एक फील्ड जनरेट करेगा जिसको हम बोलते हैं, अ, जहाँ से आपके पास स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो जनरेट होगी। तो ड्यू टू स्पिन, ठीक है, स्पिन की वजह से हमारे पास स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट जनरेट होगी, this is a spin magnetic moment. और जब ऑर्बिटल में मूव करेगा then it will generate orbital magnetic moment, this will generate orbital magnetic moment. तो हमारे पास जो नेट मैग्नेटिक मोमेंट होगी that will be the sum of these two, spin as well as orbital magnetic moment. अब जो हमारी नेक्स्ट थिंग होती है दैट इज जो मैग्नेटिक मोमेंट आएगी हमारे पास transition metals के केस में, this is due to spin only, ठीक है। जो transition metals जो हैं हमारे, इनके केस में जो हमारे पास मैग्नेटिक मोमेंट आएगी, म्यू इफेक्टिव लिख रहा हूँ मैं इसको, अ, आपकी बुक्स में डायरेक्ट एज अ म्यू भी दिया होगा इस तरह से सिंपल, ठीक है। So this is due to, ये ध्यान में रखना, दिस इज स्पिन ओनली, ठीक है, ये सिर्फ और सिर्फ स्पिन की वजह से है, ठीक है। अभी मैं डिटेल में नहीं जा रहा हूँ कि क्यों स्पिन की वजह से है, क्यों ऑर्बिटल मोशन नहीं आया, ठीक है। तो आपके सिलेबस के अकॉर्डिंगली जितना भी है हम फिलहाल उसी पे रहेंगे, फोकस आपका क्वेंचिंग के ऊपर नहीं जाएंगे। तो जो आपकी मैग्नेटिक मोमेंट है due to spin only motion, so this will be calculated by using formula under root N into N minus two, ठीक है। तो इस फॉर्मूले के accordingly that is spin only जो आपकी मैग्नेटिक मोमेंट है, ठीक है, यहाँ से आएगी आपके पास by using formula this one, जहाँ पे एन जो है आपके पास this is number of unpaired electron, कितने आपके नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, कितने आपके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन हैं वो होंगे, ठीक है। तो अगर मैं आपके पास मैग्नेटिक मोमेंट निकाल लूँ transitionmetals की, ठीक है, थ्योरेटिकल और एक्सपेरिमेंटली हम जो अगर निकाल लें इस तरह से, तो यहाँ पे मैं कुछ एक आयंस लिखूंगा आपके एलिमेंट्स, ठीक है, कुछ एक transition elements और इनकी आउटर कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, उनके आउटर शेल में क्या, क्या कॉन्फ़िगरेशन रहेगी और नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं और उनकी मैग्नेटिक मोमेंट जो है हमारे पास कितनी आएगी उसको हम एक्सप्रेस करेंगे, ठीक है। तो पहला scandium three, D zero outer configuration, no unpaired electron. तो मैग्नेटिक मोमेंट एक होती है आपके पास ऑब्जर्व्ड, ठीक है, कि आपके पास कितनी ऑब्जर्व हुई और थ्योरेटिकली आपके पास कितनी आ रही है, ठीक है। थ्योरेटिकल जब हम एक्सपेरिमेंट करेंगे तो आपके पास कितनी निकल के आती है, तो इसकी ऑब्जर्व भी जीरो है, थ्योरेटिकल भी जीरो है, क्योंकि कोई अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं है। तो अगर मैं बात करूं वेनेडियम थ्री की, ठीक है, D two configuration, number of unpaired electron है मेरे पास दो, ठीक है। तो आप यहाँ से आसानी से कैलकुलेट कर सकते हैं। तो magnetic moment will be two into two plus two, ठीक है, under the root, this is under root eight, under root, under root eight को आप सॉल्व करोगे, this is somewhere around I think two point eight seven के आसपास समवेयर यहाँ तक निकलेगी आपकी, ठीक है, टू पॉइंट एट फोर के आसपास। तो हमारे पास जो कैलकुलेटेड मैग्नेटिक मोमेंट है, ठीक है, जो आपकी कैलकुलेटेड मैग्नेटिक मोमेंट है that will be around two point eight three के आसपास, ठीक है, that is two point eight seven के आसपास जो हमारी निकल के आई। और ऑब्जर्व जो होती है इसकी this is two point seven six के आसपास आती है, ठीक है। वैसे ही अब आप सभी को पता ही है सबसे ज़्यादा अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन मैंगनीज टू के अंदर होंगे, डी फाइव कन्फिग्रेशन, पांचों के पांचों इलेक्ट्रॉन्स जो आपके अनपेयर्ड हैं, ठीक है। तो इसकी अगर हम मैग्नेटिक मोमेंट ऑब्जर्व जो अगर देखें हम, this is somewhere around five point nine two, five point nine six sorry, और जो इसकी थ्योरेटिकली हम निकालेंगे that will be five point nine two. तो अगर आप कुछ एक चीज़ डिफरेंस देखो यहाँ से, जैसे थ्योरेटिकल में एट सेवन है, ऑब्जर्व में सेवन सिक्स है, that means यहाँ पे स्टिल कुछ डिफरेंस है। तो this is a little bit due to the orbital motion, तो इनके ऊपर अभी हम फिलहाल के लिए नहीं जाएंगे। तो इस तरह से आप सभी की मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं हमारे पास। तो जैसे मैं आपको एक एग्जांपल दे रहा हूँ, we have manganese two, ठीक है, पाँच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, तो इसके लिए magnetic moment will be five into five plus two, ठीक है, ये आएगी। So this is five into seven under root thirty five, ठीक है, अंडर रूट थर्टी फाइव मतलब सिक्स के आसपास, that is somewhere around five point nine two अगर आप इसको कैलकुलेट करें, ठीक है, एंड सो ऑन। तो इस तरह से हम मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं हम जो भी आपके transitionmetals हैं। अब लास्ट में हमारे पास नेक्स्ट थिंग जो है दैट इज़ पैरामैग्नेटिक और डायमैग्नेटिक सब्सटेंसेस के अलावा हमारे पास कुछ एक सब्सटेंसेस और भी होते हैं, लाइक जैसे आयरन हो गया आपके पास, मेटल है, उसका ऑक्साइड है, उनकी जो मैग्नेटिक मोमेंट होती है वो बहुत ज़्यादा हाई होती है, ठीक है, ऑर्डिनरी मेटल से भी थाउजेंड टाइम्स तक ज़्यादा होती है। ऐसे सब्सटेंसेस को हम ferromagnetic substances बोलते हैं, ठीक है, ऐसे सब्सटेंसेस को हम ferromagnetic substances बोलते हैं। तो जो पिछला आपका जो टॉपिक था ना, ये मैग्नेटिक मोमेंट फाइंड आउट करने का, फ्रॉम स्कैंडियम टू जिंक, ठीक है, uh, इसको आप सभी ने uh, खुद से करना है और खुद से कैलकुलेट करनी है सभी मेटल्स की। अनपेड इलेक्ट्रॉन्स आपकी बुक में दिए ही हैं सभी के, ठीक है, तो आपने वहाँ से अनपेड इलेक्ट्रॉन्स लेके by using this formula under root N into N plus two आपने जो आपकी spin magnetic moment that is effective magnetic moment है उसको कैलकुलेट करना है। If you have any doubt then आप मुझसे पूछ सकते हैं, अगर आपका कोई डाउट रहेगा तो आप जब आप अपनी असाइनमेंट अपलोड करेंगे आज की तो उसको साथ में आपने ये चीज़ जो है वो विद फार्मूला कैलकुलेट करके आपने वहाँ पे अपलोड करनी है, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं, हम ferromagnetic substances की बात कर रहे हैं हम। तो ferromagnetic substances में हमारे पास होता क्या है, यूजुअली हमारे पास सॉलिड स्टेट में क्या होता है, जो मेटल्स होते हैं हमारे, ठीक है, सॉलिड स्टेट में जो भी हमारे मेटल्स होते हैं, ठीक है, मेटल आयंस जो भी होते हैं हमारे ferromagnetic substances के, इनको हम इकट्ठे ग्रुप, मतलब एक इकट्ठे जो है वो ग्रुप कर देते हैं हम इन सभी को एक छोटे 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 रीजन्स के अंदर, जिनको हम डोमेन्स बोलते हैं, ठीक है। तो सॉलिड स्टेट में हमारे पास डोमेन्स बन के आती हैं ferromagnetic substances की, जहाँ पे हमने क्या किया होता है, इन सब्सटेंसेस को हमने ग्रुप करके रखा होता है स्मॉल रीजन्स के अंदर, और हर एक जो डोमेन होती है it will behave as a small magnet, ठीक है, it will behave as a small tiny magnet, ठीक है। तो जब हमारे पास मैग्नेटिक फील्ड नहीं होगी, ठीक है, when there is no magnetic field, जब हमारे पास कोई भी मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, when there is no magnetic field, तो आप सभी को पता ही होगा, अगर नहीं पता है तो चलो कोई बात नहीं, अगर आपके पास जब मैग्नेटिक फील्ड नहीं है तो ये जो डोमेन्स होती हैं हमारे पास, दे आर रैंडमली ओरिएंटेड, ठीक है, रैंडमली ओरिएंटेड, ये ध्यान में रखना आपने, these domains are randomly oriented. Randomly oriented का मतलब ये है कि वो हर कहीं अपनी मर्जी से, ठीक है, ओरिएंटेड होंगी, ठीक है, तो इस तरह से वो ओरिएंटेड होंगी। तो इससे रैंडमली ओरिएंटेशन जो होती है इनकी, ठीक है, कोई भी ओरिएंटेशन ले सकते हैं ये, तो इस रैंडमली ओरिएंटेशन से होगा क्या हमारे पास, जो इनकी मैग्नेटिक मोमेंट होगी, ठीक है, वो आपस में कैंसिल हो जाएगी, ठीक है। जैसे मान लो ये है, ये स्पिन अप है, ये स्पिन डाउन है, तो इनकी मैग्नेटिक मोमेंट एक दूसरे से कैंसिल हो जाती है, ठीक है। तो when there is no magnetic field, ठीक है, ड्यू टू रैंडम ओरिएंटेशन, इनकी जो मैग्नेटिक मोमेंट रहेगी दैट विल बी जीरो, ठीक है, एक दूसरे के साथ कैंसिल हो जाएगी। लेकिन जैसे ही अब आपने मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई कर दी, as you applied magnetic field, ठीक है, जैसे आपने मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई की, अब ये जो डोमेन्स होगी हमारे पास, ठीक है, अब वो with the direction of applied magnetic field, ठीक है, जैसे आप मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करोगे, अब वो डोमेन्स जो है वो खुद को ओरिएंटेट कर लेंगी, ठीक है, with the applied magnetic field ये जो डोमेन्स होती हैं दे विल अलाइन देमसेल्व्स, ठीक है, domains they will get oriented या फिर दे विल अलाइंस, ठीक है, वो खुद को अलाइन कर लेंगी, ठीक है। अब किस तरह से वो अलाइन करती है डिपेंडिंग किस तरह से आपकी अलाइनमेंट होगी, depending upon the alignment, depending upon the alignment, ठीक है, किसकी अलाइनमेंट, जो आपके पास डोमेन्स होंगी जब हम मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई कर रहे हैं, तो जब वो किस तरह से खुद को अलाइन करेंगी हमारे पास, तो ferromagnetic substances जो है इस अलाइनमेंट के अकॉर्डिंगली इनकी जो मैग्नेटिक मोमेंट होगी वो उनको हम तीन सब्सटेंसेस के अंदर आगे फर्दर कैटेगराइज करते हैं डिपेंडिंग अपॉन दी अलाइनमेंट, ठीक है। जो ferromagnetic substances होंगे, जो आपके ferromagnetic substances हैं, ठीक है, जो आपके ferromagnetic substances हैं, they will be, uh, divided into the three types, ठीक है, तीन टाइप में हम इनको डिफाइन करेंगे। तो पहला जो है हमारे पास, जब आपने मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई की, ठीक है, जो हमारे पास ferromagnetic substances हैं इनकी जो डोमेन्स हैं वो खुद को अलाइन कर लेंगी एक ही डायरेक्शन में, ठीक है, इस एक ही डायरेक्शन में करेंगे so as to reinforce the, मतलब एक दूसरे को रीइंफोर्स करेंगे, ठीक है, मतलब सभी की जो अलाइनमेंट होगी वो एक ही डायरेक्शन में हो जाएगी, लाइक दिस, ठीक है। अब सभी की अलाइनमेंट आप देख रहे हो एक ही डायरेक्शन में है, ठीक है, सभी के सभी एक ही डायरेक्शन में अलाइन हुए हैं, ठीक है। इसको बोलते हैं हम आपके पास that is we get ferromagnetism, इसको बोलते हैं हम फेरो मैग्नेटिज्म, ठीक है। जब सारे के सारे एक ही डायरेक्शन में अलाइन करेंगे खुद को, this is what we called as ferromagnetism, ठीक है। और फेरोमैग्नेटिज्म जो इनका रहता है, अगर मैं मैग्नेटिक मोमेंट हटा भी दूं, ठीक है, अगर मैंने मैग्नेटिक मोमेंट रिमूव कर ली, सॉरी मैग्नेटिक फील्ड मैंने रिमूव कर ली, तो तब भी ये जो फेरोमैग्नेटिज्म है वो परसिस्ट करेगा, मतलब कुछ देर तक और रहेगा, मतलब ये वहीं पर रहेगा, ठीक है। तो एग्जाम्पल जो इन सब्सटेंसेस के हैं that is which include nickel, कोबाल्ट, ठीक है, क्रोमियम ऑक्साइड, इस तरह से एटसेट्रा, ठीक है। तो ये जो सब्सटेंसेस होते हैं, ठीक है, तो ferromagnetic substances जो है they will behave as a permanent magnet, ठीक है। ये परमानेंट, अ, मैग्नेट जो है हमारे वो बिहेव करते हैं, they will behave as a permanent magnet, ठीक है। इनकी जो मैग्नेटिक मोमेंट होगी वो आपके पास परसिस्ट करेगी अगर हम मैग्नेटिक फील्ड रिमूव भी कर दें। अब सेकंड जो हमारे पास अलाइनमेंट आती है इन डोमेन्स की, कि वो डोमेन्स इस तरह से अलाइन करेंगे खुद को कि वो एक दूसरे की मैग्नेटिक मोमेंट जो है, मतलब जो आपके पास मैग्नेटिक मोमेंट होगी उसको वो कैंसिल ही कर दें, ठीक है। तो इंडिविजुअल जो भी उनकी मोमेंट है वो कैंसिल हो जाए और जो हमारी नेट मैग्नेटिक मोमेंट है वो जीरो आ जाए। तो ऐसा कब होगा, मान लो एक इस तरह से लाइन कर रहा है, इसके साथ में जो बाकी की डोमेन्स है वो इस तरह से लाइन कर रही है, सो एज टू इन दोनों की जो मैग्नेटिक मोमेंट है एक दूसरे के साथ कैंसिल हो जाएगी। सिमिलरली नेक्स्ट इस तरह से लाइन कर रहे हैं और उसके नेक्स्ट जो है वो इस तरह से लाइन करेंगे, सो that एक दूसरे की जो मैग्नेटिक मोमेंट है इंडिविजुअल एक दूसरे को कैंसिल करके नेट मैग्नेटिक मोमेंट हमारे पास जीरो कर देंगे। इसको हम बोलते हैं आपके पास anti ferromagnetism. This is called as anti ferromagnetism, ठीक है। तो इसको हम बोलेंगे एंटी फेरोमैग्नेटिज्म। एक दूसरे की मैग्नेटिक मोमेंट को कैंसिल कर दिया गया है और इसके जो सब्सटेंस एग्जांपल्स होते हैं वो मैंगनीज के होते हैं, manganese oxide M N O two, इसके बाद आयरन का oxide, then nickel oxide etcetera, ठीक है। तो ये जो पैटर्न है आपके पास, ये पैटर्न आपने ध्यान में रखना है बस। अब हमारे पास लास्ट जो है दैट इज़, जब हमारे पास मैग्नेटिक मोमेंट जो होंगी डोमेन्स की, वो इस तरह से लाइन करेंगे कि पैरेलल भी होंगी, एंटी पैरेलल भी होंगी, सो that कि पैरेलल और एंटी पैरेलल तो है लेकिन वो है अनइक्वल नंबर्स में, ठीक है। अनइक्वल नंबर्स मतलब जैसे मैंने आपको कहा ये आगे एक दूसरे के पैरेलल बिल्कुल, ठीक है। अब एंटी पैरेलल भी होंगे लेकिन अनइक्वल रहेंगे नंबर्स में। तो जब अनइक्वल नंबर्स में रहेंगे दैट मीन्स इससे हमारे पास क्या होगा कि जैसे मैंने आपको यहाँ कहा, ठीक है, ये पैरेलल है, this is anti parallel, cancel हो गई एक दूसरे के साथ, लेकिन यहाँ पे अनइक्वल नंबर्स हैं, दो पैरेलल्स आ रहे हैं, तीसरा एंटी पैरेलल जा रहा है इनके, ठीक है। दैट मीन्स हमारे पास यहाँ से नेट मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो जीरो नहीं होगी, कुछ ना कुछ मैग्नेटिक मोमेंट जो है हमारे पास आएगी, ठीक है। We have net magnetic moment here, ठीक है। तो नेट मैग्नेटिक मोमेंट आएगी तो ये सब्सटेंसेस जो हैं वो, अ, स्ट्रांगली तो नहीं कहूँगा मैं मैग्नेटिक फील्ड की ओर अट्रैक्ट होंगे, लेकिन वीकली अट्रैक्ट तो हो ही जाएंगे, ठीक है। These are weakly attracted toward the magnetic field, इनको हम बोलते हैं आपके पास दिस इज फेरी, ठीक है, दिस इज फेरी मैग्नेटिज्म, ठीक है। एग्जाम्पल आपके पास आयरन के ऑक्साइड होते हैं, ठीक है, magnetite F E three O four spinel compound है आपका, then we have मैग्नीशियम, ठीक है, इनके स्पाइनल्स जो होते हैं आपके पास, अ, ये जो कंपाउंड होते हैं वो आपके पास शो करते हैं फेरी मैग्नेटिज्म। तो अब आपने लास्ट चीज़ जो अपने ध्यान में रखनी है, ये जो ferromagnetic substances होते हैं ये कन्वर्ट भी हो जाते हैं, दैट इज़ ये खुद को ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं इनटू दी पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेस के ऊपर जब आपका टेम्परेचर जो है वो हाई हो जाता है, ठीक है, ड्यू टू, ड्यू टू उनकी जो स्पिन्स होते हैं उनको रैंडमाइज कर लेते हैं ये। तो जैसे मैंने आपको एग्जांपल दिया F E three O four, ठीक है, आपका जो मैग्नेटाइट ओर है, ठीक है, दिस विल बिकम्स पैरामैग्नेटिक, ये पैरामैग्नेटिक बन जाती है आपके पास जब हमारे पास टेम्परेचर जो होता है समवेयर अराउंड 580 डिग्री सेल्सियस हो, तो ये फेरी मैग्नेटिज्म से, ठीक है, ये फेरी मैग्नेटिज्म से पैरामैग्नेटिक के अंदर आ जाता है, ठीक है, एट हाई टेम्परेचर के ऊपर, जिसको हम मैग्नेटोकेमिस्ट्री के अंदर स्टडी करते हैं इन सब चीज़ों को, ठीक है। So this is all about the magnetic properties of the transition metals कि ये जो transition metals होते हैं वो आपके पास मैग्नेटिज्म शो करते हैं क्योंकि इनके पास अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, और जब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स ना हो हमारे पास पेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हों तो वो आपके पास डायमैग्नेटिक सब्सटेंसेस बिहेव करते हैं। फिर इसके बाद हमने ferromagnetic substances की बात की कि डिपेंडिंग वो अपने डोमेन्स को किस तरह से अलाइन करेंगे तो उनकी जो अलाइनमेंट होगी, यहाँ से हमारे पास ferromagnetic substances की तीन तरह के हमारे सब्सटेंसेस आए, one is ferromagnetism, other is other induce anti ferromagnetism, और लास्ट में जो हमारा रहा that will be ferrimagnetism. So this is all about this lecture. तो आप सभी इस लेक्चर को ध्यान से सुने एंड जहाँ तक मैं देख रहा हूँ आपकी क्लास के बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो अभी तक इन लेक्चर्स को नहीं सुन पा रहे हैं, तो आप पूरा लेक्चर सुने क्योंकि I have got that all the details कि आप कर भी रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। तो अगर आपको कोई डाउट रहेगा इन दोनों टॉपिक्स के रिगार्डिंग, colour एंड जो आपकी magnetic properties हैं, these are very very important properties, ठीक है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी और आपके competitive exam point of view से भी, वहाँ से भी आपको दो तीन क्वेश्चन बनते ही बनते हैं आराम से कम्पिटिटिव में, और बड़े बड़े कम्पिटिटिव एग्जाम में तो स्पेशली इनके क्वेश्चन बनते ही बनते हैं कि फाइंड आउट कि मैग्नेटिक मोमेंट कितनी है। यहीं से आप ज्योमेट्रीज भी पूछी जाती हैं कई बार, ठीक है, यहाँ से कलर पूछे जाते हैं। तो इन सब चीज़ों के बारे में आप सभी को पता ही होना चाहिए, तो इन सब चीज़ों को आप ध्यान से पढ़ें, ठीक है। If you have any doubt then you can contact me. Thank you very much.